कोरोना काल में जहां लोगों की नौकरियां जा रही हैं, काम धंधे ठप पड़ चुके हैं, पाई पाई को मोहताज बैठा आम नागरिक अपनी मामूली ज़रूरतों को भी बड़ी मुश्किल से पूरा कर पा रहा है। ऐसे तंग हालातों के बीच लोग अवसाद का शिकार बन रहे हैं। आर्थिक कमजोरी के चलते अपने परिवार और बच्चों की ज़रूरतों को पूरा ना कर पाने के मलाल में वे खुद को मौत के मुंह में ढकेलने जैसे बड़े कदम उठाने के लिए मजबूर हो रहे हैं। सरकार भी समय की नज़ाकत को समझते हुए हेल्पलाइन और काउंसलिंग जैसी व्यवस्थाएं चला रही है, जिसके चलते न जाने कितने लोगों तक मदद पहुंचाई जा चुकी है। ऐसा ही एक मामला सामने आया है मुंबई से, जहां एक व्यक्ति अपनी आर्थिक हालातों से तंग आकर आत्महत्या करने जैसा बड़ा कदम उठाने ही वाला था कि ऐन मौके पर फरिश्ता बनकर पहुंची मुंबई पुलिस ने उस व्यक्ति को यह गुनाह करने से रोक लिया। दरअसल हुआ यूं कि पीड़ित व्यक्ति घर के हालातों से परेशान होकर खुदकुशी करने जा रहा था, जिस बात को उसने व्हाट्सएप स्टेटस पर जाहिर किया। लेकिन जैसे ही उसकी पत्नी ने स्टेटस चेक किया तो वह दंग रह गई और तुरंत ही इस घटना के बारे में पुलिस को सूचना दी और पति को खोजने की गुहार लगाई। घटना का पता चलते ही मुंबई पुलिस तुरंत एक्शन में आ गई और जल्द ही उस व्यक्ति का लोकेशन ट्रैक कर उसे खोज निकाला। मिली खबर के मुताबिक व्यक्ति मुंबई के उपनगरीय घाटकोपर रेलवे स्टेशन पर था, जहां पहुंचकर मुंबई पुलिस ने उसे खुदकुशी करने से रोक लिया और सुरक्षित उसको घर ले आई। जिसके बाद मुंबई पुलिस ने इस घटना को अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज पर शेयर किया है। उन्होंने व्यक्ति और उसके परिवार के साथ तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा कि स्टेटस अपडेटेड, सेफ। एक व्यक्ति की ओर से व्हाट्सएप स्टेटस पर आत्महत्या की बात जाहिर करने के बाद उसकी पत्नी की सूचना पर घाटकोपर पुलिस ने उसे सफलतापूर्वक खोज निकाला और उसके रिश्तेदारों को सौंप दिया गया। वहीं इस खबर के वायरल होते ही सोशल मीडिया पर यूजर्स मुंबई पुलिस की जमकर सराहना कर रहे हैं और कोई मुंबई पुलिस को धन्यवाद दे रहा है तो कोई परिवार को बधाइयां भेज रहा है। साथ ही कई यूजर्स ऐसे भी हैं जो उस पीड़ित परिवार की मदद के लिए आगे आने को भी कह रहे हैं।